Hi guys twin flame update बता देती हूँ। ये उनके लिए है जिनकी इनर यूनियन हो चुकी है। Uh, जो कलेक्टिव फेमिनाइंस हैं, उनकी अवेकनिंग असेंशन हर्मिट मोड में जा रहे हैं। सेल्फ अवेयरनेस हो रहा है, कुंडलिनी अवेकनिंग हो रही है। क्राउन चक्रा और हार्ट चक्रा पे अपग्रेड किया जा रहा है। उनकी wings wings are growing non duality में आ रहे हैं लव एनर्जी यूनिटी में आ रहे हैं। uh, अपने ऊपर फोकस करिए। थर्ड आई चक्रा एक्सपैंड हो रहा है आपका, इसलिए एस्ट्रल प्रोजेक्शन होगा इस वीक में। जितने भी फ़र्स्ट वेव के ट्विन फ्लेम्स हैं, उनकी इनर यूनियन होगी। फेमिनाइंस के क्राउन चक्रा ब्लॉकेजेस को रिमूव किया जा रहा है। सरेंडर मोड पे रहने के लिए बोला जा रहा है फेमिनाइंस आपको। एंजल्स आपको प्रोटेक्ट कर रहे हैं और गाइड कर रहे हैं। आप लोग एक Divine Soul हो पॉजिटिव वाइब्स में रहो हमेशा। Uh, सब कुछ डेस्टिनी के हिसाब से चल रहा है डिवाइन टाइमिंग के हिसाब से। uh, बहुत सारे ब्लेसिंग्स और मिराकल्स हो रहे हैं। मैस्कुलिन जो है वो काफ़ी बैलेंस्ड फील कर रहे हैं। फेमिनाइंस जो हैं वो एक्शन मोड पे हैं। प्रोसेस को ट्रस्ट करें। एंजल्स आपको बहुत सारे साइंस देंगे सिंबल्स देंगे। ये उनके लिए था जिनकी इनर यूनियन हो चुकी है या हो रही है। अब मैं आपको बता दूँ जो इस जर्नी में न्यू आए हैं। आपको मैं आज बताती हूँ कि चक्रास करना क्यों ज़रूरी है, उसका बैलेंस होना क्यों ज़रूरी है। कई बार चक्रास जो हैं वो इम्बैलेंस हो जाते हैं या फिर बहुत ही ओवर एक्टिव हो जाते हैं या फिर अंडर एक्टिव रहते हैं, बिल्कुल ही इम्बैलेंस्ड। दोनों ही गलत है, ओवर एक्टिव भी गलत है, अंडर एक्टिव भी गलत है, बिल्कुल बैलेंस्ड में आना चाहिए। मैं आज आपको हर एक चक्रास जब ओवर एक्टिव होता है तो क्या क्या नुकसान है, जब अंडर एक्टिव रहता है तो क्या क्या नुकसान है, और जब बिल्कुल भी बैलेंस्ड होता है तो उसके क्या क्या फ़ायदे हैं, ये मैं बताऊंगी। पहले मैं आपको रूट चक्रा बताती हूँ। जब रूट चक्रा ओवर एक्टिव हो जाता है तो बैलेंस है वो ग्रीडीनेस में आ जाता है इंसान, और जब अंडर एक्टिव में होता है तो भी वो इम्बैलेंस है, वो फियर और वरी की तरफ ले जाता है। और जब रूट चक्रा बिल्कुल बैलेंस्ड होता है तब वो इंसान काफ़ी ब्रेव, ट्रस्ट वर्दी, ट्रस्ट, अपने आप को ट्रस्ट करता है, सिक्योर फील करता है। जब सैक्रल चक्रा इम्बैलेंस होता है तो जब ओवर एक्टिव हो जाता है तो सेक्सुअलिटी, ओवर इमोशनल और सेक्सुअलिटी की तरफ उसका ध्यान चला जाता है। और जब अंडर एक्टिव रहता है तो अनइमोशनल होता है और डिज़ायरलेस हो जाता है बिल्कुल ही। तो ये दोनों ही इम्बैलेंस हैं। जब वो सैक्रल चक्रा बैलेंस हो जाता है तब वो लव एनर्जी में होता है और सेल्फ लव में होता है।
जब सोलर प्लेक्स जो है वो जब इम्बैलेंस होता है तो जब ओवर एक्टिव हो जाता है तो वो इंसान ओवर अग्रेसिव में चला जाता है और जब अंडर एक्टिव में होता है तो इनडिसिसिव में चला जाता है। और जब सोलर प्लेक्स जो है वो बिल्कुल बैलेंस में होता है तब वो इंसान बिल्कुल अपने सेल्फ वर्थ में होता है, अपने आप को वर्थ करता है, इम्पोर्टेंस देता है, सेल्फ लव करता है। जब हार्ट चक्रा इम्बैलेंस होता है, जैसे कि ओवर एक्टिव हो जाता है, तो इंसान पॉजिटिवनेस में चला जाता है, जेलसी में चला जाता है और एंगर में चला जाता है। जब वो अंडर एक्टिव में होता है हार्ट चक्रा तो अनफ्रेंडली हो जाता है, कोल्ड में, कोल्डनेस में आ जाता है। तो ये दोनों ही इम्बैलेंस है, ओवर एक्टिव भी नहीं होना चाहिए, अंडर एक्टिव भी नहीं होना चाहिए। जब हार्ट चक्रा बैलेंस में आता है तो इंसान बहुत ही पीस एनर्जी में आ जाता है और सबको फॉरगिव करने लग जाता है, फॉरगिवनेस में आ जाता है। जब थ्रोट चक्रा ओवर एक्टिव हो जाता है तो इंसान चिल्लाता है, स्कोल्ड करता है, कर्स करता है, झूठ बोलता है, बहुत ज़्यादा बातें करता है या फिर बहुत ही इम्बैलेंस्ड वे में बातें करता है। जब वो अंडर एक्टिव में रहता है थ्रोट चक्रा तो इंसान शाई फील करता है, मिसकम्युनिकेशन हो जाता है, अपने आप फीलिंग्स को एक्सप्रेस नहीं कर पाता है, अनकॉन्फिडेंस हो जाता है और बहुत ही कम बातें करता है, बहुत ही बिल्कुल बातें ही नहीं करता। तो इस तरह से उसका इम्बैलेंस होता है। और जिसका बैलेंस्ड थ्रोट चक्रा होता है वो ट्रूथ बोलता है हमेशा, हमेशा कॉन्फिडेंस रहता है और जब ज़रूरत हो तभी बोलता है। और नेक्स्ट जो है, जब थर्ड आई चक्रा इम्बैलेंस होता है, जब ओवर एक्टिव हो जाता है तो कन्फ्यूजन होता है, इल्यूजन होता है। और जब बिल्कुल अंडर एक्टिव में होता है तो इंस्टेबिलिटी होती है, मिसअंडरस्टैंडिंग होती है। तो ये ये दोनों ही इम्बैलेंस है। और जब बिल्कुल बैलेंस में आ जाता है थर्ड आई चक्रा तो उसका इंट्यूशन बहुत ही अच्छा काम करता है, उसका विजडम बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है, क्लैरिटी होती है उसमें, काफ़ी इंटेलिजेंस होती है, चीज़ों को क्लियरली देख पाता है, क्लैरिटी होती है। और नेक्स्ट जो है वो क्राउन चक्रा है। क्राउन चक्रा जब इम्बैलेंस होता है या फिर ओवर एक्टिव जब हो जाता है तो एंग्जाइटी और स्ट्रेस हो जाती है। जब अंडर एक्टिव में रहता है तो इंसान डिप्रेशन में चला जाता है। और बिल्कुल जब बैलेंस में आ जाता है तो डिवाइन के साथ कनेक्टेड रहता है और बिल्कुल वननेस में और नॉन ड्यूअलिटी में आ जाता है, यूनिटी में रहता है।
तो ये आ, कुछ चीज़ें हैं जिसकी वजह से हम बार बार जर्नी में मैं बोलती हूँ कि मेडिटेशन कर लो चक्रा बैलेंसिंग कर लो। आ, क्योंकि जब इम्बैलेंस होता है तो ज़्यादा ओवर एक्टिव होना भी इम्बैलेंस है अंडर एक्टिव रहना भी इम्बैलेंस है। दोनों ही तरफ़ से इम्बैलेंस है। उसको जब बैलेंस करोगे सारे चक्रास तभी करेक्ट लाइफ में जर्नी में uh, सही डिसीजंस ले पाओगे अपने लिए स्टैंड ले पाओगे अपनी प्रायोरिटी को समझोगे सेल्फ वर्थ को समझोगे और जर्नी में सक्सेस की तरफ़ आगे बढ़ोगे। तो हमेशा चक्रास की तरफ़ ध्यान दें ये ना कहें कि मुझे चक्रास नहीं करना इम्पोर्टेंट नहीं है। हमेशा चक्रास को बैलेंस रखें। बहुत ज़रूरी है मेडिटेशन। जब भी आप मेडिटेशन करोगे आपके ऑरास बहुत स्ट्रांग हो जाएँगे आपके एनर्जीज प्रोटेक्टेड रहेंगे आप बेवजह किसी और जगह पे एनर्जी अपना वेस्ट नहीं करेंगे। आप अपने ग्रोथ की तरफ़ बढ़ेंगे अपने ग्रोथ पे अपने ऊपर एनर्जी लगाएँगे और मदर मदर अर्थ की वाइब्रेशन हाई करेंगे। तो इस बात को हमेशा याद रखें और हमेशा चक्रास पे काम करें। होप आपको समझ आई होगी। Bye take care.